याग आज न्यूस पोस्ति collective में बात सिविल सरविसेज के रिजल्स की लेकिन आज बात उस शचक्स कि जो मस्झिद में से पढ़ कर देखिए किस तरह से वहां से सिविल सर्विसेज की तयारी हो रही है और वहां से निकले हैं अश्रफ ये हैं मुहम्मद अश्रफ इनकी शानदार कामयाबी के लिए इन्हें लगातार बढ़ाईयां मिल रही है इन्होंने काम ही ऐसा किया है पहली ही कोशिश में अश्रफ ने UPSC की Civil Services की परिक्षा में कामयाबी हासिल की है और 1032 वी रैंक हासिल की है गरीब परिवार से आने वाले अश्रफ अपनी कामयाबी काश्रे दे रहे हैं चेन्नाई के अजगिया कदार I.S. Academy को जिसे लोग जानते हैं मक्का मस्जित I.S. Academy के नाम से I cannot afford much for this to complete my education in this UPSC field So for this Lucky Catan I.S. Academy has helped me a lot right from the beginning till the end to achieve this goal They have sponsored everything right from the beginning like boarding, lodging, everything, books, study materials, everything And they helped me a lot of Ajitis चेन्नाई के अन्ना सलाइबे मक्का मस्जित के इमाम मौलाना शमसुदीन कास्मी ने इस Academy की शुरुआत की थी साल 2011 में Civil Services परिक्षा की तैयारी के लिए कास्मी ने मस्जित की तीसरी मन्सिल पर ही I.S. Academy की शुरुआत की थी आज उन्हें ना सिर्फ अश्रफ पर गर्व है बलकि इस बात का फक्र भी है कि मस्जित में चलने वाली इस तरह के अगैडमी देश में सिर्फ यही है परिक्षा की तैयारी के रिपोर्ट के मताबिक आल ओवर इंडिया में मुसल्मानों का एकणामी और एजुकेशनल लेवल बिलकुल लो लेवल में है खास तोर पर टमिलनाड में तकरीबन 20 साल से मुसल्मानों से एक I.S. एक I.P.S. नहीं आया इसकी वज़े से जो हैं हम लोग इसके बारे में बहुत फिकर करके यह आड़ही अकडन I.S. अकडमी के हम लोग के काईम किया मस्जिद में चलने वाली एक एडमी गरीब तपके के चात्रों के लिए वर्दान है अश्रफ की कामियाबी से अब यहां पढ़ने वाले दूसरे चात्रों भी जोश में है और अश्रफ की तरह ही कामियाबी हासिल करना चाहते है अगर यह अज़गे गड़े नहीं ता तो मेरे लिए मुश्किल होता कि पर दर जागे कड़ू तो यह मेरे लिए एक अच्छा बहुत मुखा है कि मैं यहां आया और आएस के लिए प्रिपर करिया यह कामियाबी हम लोगों को बहुत जजबा देने वाली है और हमारे अंदर एक जोश पैदा करने वाली है इस सक्सेस की वज़े से हम लोग इन्शालला हमारे खिदमत में और आगे बढ़ने के लिए यह हम लोगों बहुत मदद खरेगा